Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, ये Anatomy Physiology का प्रैक्टिस नंबर सिक्स है एंड आज के सेशन में Digestive system and nutrition यानी पाचन तंत्र एवं पोषण से रिलेटेड डेढ़ सौ के लगभग क्वेश्चंस हैं। वीडियो लंबा होगा दोस्तों, आप ध्यानपूर्वक एक एक क्वेश्चंस को देखिएगा। एंड आपके जो LT grade Uttarakhand का एग्जाम है अठारह अगस्त को है, जितना भी मेरे से हो सकेगा पूरा करने की कोशिश करूंगी और अपना सेल्फ सेल्फ स्टडी पर भी ध्यान दीजिए। एंड दोस्तों, अदरवाइज जितने भी physical education competitive exam जैसे MPVARG2 हो गया, UPTGTPGT, UPLTGREAD, सभी के अभ्यर्थी प्रैक्टिस करें, सभी के लिए सेम सिलेबस होता है। तो जैसे ही Uttarakhand का समाप्त हो जाएगा अठारह अगस्त को, मैं एमपी के लिए, MPVARG2 के लिए स्पेशल क्लास लाऊंगी। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, सामान्य स्वास्थ्य के लिए कुल कितने की संख्या में खनिज यानी मिनरल्स की आवश्यक माना गया है? तो दोस्तों, हमारे शरीर के सामान्य स्वास्थ्य के लिए कुल इक्कीस मिनरल्स यानी कि खनिज लवण की आवश्यकता होती है। इसमें से दोस्तों जो हमारे जो मिनरल्स होते हैं उसको दो भागों में डिवाइड किया गया है। एक है मुख्य खनिज लवण और दूसरा है लघु खनिज लवण। मुख्य खनिज लवण यानी कि मेजर मिनरल्स या माइक्रो मिनरल्स, लघु खनिज लवण यानी कि माइनर मिनरल्स यानी माइक्रो मिनरल्स। तो मुख्य खनिज लवण जो माइक्रो मिनरल्स है उसके अंतर्गत आता है जो जिसमें शरीर को ज़्यादा जरूरत होती है, जैसे कैल्शियम वन पॉइंट फाइव परसेंट हमारे शरीर में आवश्यकता होती है, फास्फोरस एक percent, potassium zero point four percent, sulphur zero point three percent, sodium zero point two percent, chlorine zero point two percent and magnesium zero point one percent. इस प्रकार आप देख सकते हैं माइक्रो मिनरल्स के अंतर्गत जिसको शरीर की ज़्यादा आवश्यकता होती है उसमें calcium, phosphorus, potassium, sulphur, sodium, chlorine and magnesium है। एंड दूसरा होता है माइक्रो मिनरल्स यानी कि जिसको लघु छोटा खनिज लवण यानी जिसको कम आवश्यकता होती है, माइनर मिनरल्स यानी कि ट्रास मिनरल्स भी इसको कह सकते हैं। इसमें कम मात्रा में शरीर को आवश्यकता होती है, जैसे iron, cobalt, copper, zinc, iodine, chromium, molybdenum, manganese, selenium and fluorine. इन सभी के क्या कार्य हैं दोस्तों, मैं इस पर वीडियो बनाई हूँ। हेल्थ एजुकेशन के Playlist में जाइए और सभी चीज़ें देखिए।
तो जैसे कि हमारे जो खाद्य पदार्थों, केमिकल्स, कंपाउंड्स को दो भागों में डिवाइड किया गया है, कार्बनिक एंड अकार्बनिक, यानी जैविक अणु एंड अजैविक अणु, यानी ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक। जो ऑर्गेनिक होता है, कार्बनिक होता है, जिसमें कार्बन नामक घटक हाइड्रोजन के साथ रहते हैं, जो इसमें आपका कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, नाभिकीय अम्ल आता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि हमारे शरीर में ऑक्सीजन पैंसठ परसेंट, कार्बन अठारह दशमलव पाँच percent, hydrogen nine point five percent और नाइट्रोजन थ्री पॉइंट टू परसेंट, पूरा मिलाकर के छियानवे दशमलव दो परसेंट की आवश्यकता होती है कार्बनिक तत्व, और अकार्बनिक तत्व थ्री पॉइंट एट परसेंट यानी चार परसेंट की आवश्यकता होती है। याद रखिएगा, जो मिनरल्स है इसकी चार परसेंट की बॉडी की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर टू है, पचे हुए वसा को ऊर्जा में प्रयुक्त होने लायक बनने में कितना समय लगता है? जैसे कि दोस्तों कार्बोहाइड्रेट को तीन से चार घंटे लगता है, लेकिन वसा को पचने लायक बनाने में छः घंटे का समय लगता है। जैसे कि जानते हैं कि शरीर के सभी पोषक पदार्थों की तुलना में वसा जो है सबसे अधिक ऊर्जा प्रदान करती है, एक ग्राम में नाइन पॉइंट वन कैलोरी। उस वही कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन जो है एक ग्राम में फोर पॉइंट वन कैलोरी ऊर्जा प्रदान करता है। लेकिन जो वसा का पाचन हो वो धीमी गति से होता है। इसके द्वारा कार्य उपयोगी ऊर्जा प्राप्त करने के लगभग छः घंटे तक समय लग जाता है। वसा की धीमी पाचन गति को ध्यान में रखते हुए एथलीटों को तीव्र शारीरिक व्यायाम से ठीक पहले अधिक वसीय भोजन नहीं करना चाहिए, बल्कि कार्बोहाइड्रेट का सेवन करना चाहिए। ठीक है, और इंस्टेंट एनर्जी सोर्स जो होता है, तुरंत क्विक एनर्जी सोर्स होता है आपका कार्बोहाइड्रेट, जिसमें तुरंत ऊर्जा प्रदान करता है, इसलिए हम कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा खाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, कठिन शारीरिक परिश्रम करने वाले व्यक्ति का आहार होता है। तो अभी जस्ट मैं बताई, कठिन शारीरिक परिश्रम करने वाले को ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती है, और ज़्यादा ऊर्जा तुरंत ऊर्जा, ज़्यादा ऊर्जा तो वसा से मिलता है, बट तुरंत ऊर्जा किससे मिलता है, तो वो कार्बोहाइड्रेट होता है। तो कार्बोहाइड्रेट युक्त आहार लेना चाहिए कठिन शारीरिक परिश्रम करने वाले, क्योंकि ऐसे शारीरिक परिश्रम में अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, और कार्बोहाइड्रेट जो है शीघ्रता से पचकर शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है तीन से चार घंटे में, बट जो है और कार्बोहाइड्रेट वसा जो है छः घंटे समय लग जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्न में से किस खाद्य पदार्थ में एक संतुलित आहार के लगभग सभी तत्व निहित होते हैं? तो आप सभी जानते हैं कंप्लीट डाइट यानी संपूर्ण आहार या पूर्ण आहार किसे कहा जाता है? दूध, यानी कि दूध को पूर्ण आहार कंप्लीट डाइट कहा जाता है, जो कि मनुष्य के सभी अवस्थाओं के लिए सर्वमान्य भोजन है। दूध में संतुलित आहार के लगभग सभी तत्व निहित होते हैं। इसमें लगभग सत्तासी परसेंट जल पाया जाता है। इसके अलावा इसमें वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम, पोटेशियम इत्यादि भी समुचित मात्रा में पाए जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, भोजन के मुख्य कार्य हैं। तो दोस्तों आप भोजन करते हैं, क्यों करते हैं? भोजन के मुख्य कार्य होता है नई कोशिकाएं बनाना, टूटी फूटी कोशिकाओं की मरम्मत करना एंड शरीर को अलग अलग क्रियाकलापों के लिए ऊर्जा प्रदान करना, शरीर को नए ऊतक विकसित करने, पुराने ऊतक यानी टिश्यू को खराब बदलने में मदद करता है। इनमें से रसायन होते हैं ऐसे जो शरीर के आंतरिक कार्यों पर नियंत्रण रखते हैं एवं शरीर को बीमारियों से बचाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्न में से आपको यहाँ पे मिलान करना है। एक तरफ पोषक तत्व है, एक तरफ उसके कार्य हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं पोषण जो है, पोषण क्या है? पोषण ही अच्छे स्वास्थ्य की क्या है, कुंजी है। अच्छा पोषण लेंगे तभी आपका अच्छा स्वास्थ्य होगा। इसका मतलब ए का हो जाएगा डी, ठीक है, ए का डी कहीं दिया हुआ है, देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए का डी नहीं, वन का डी, वन का डी एक, एक ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है और सी में देखते हैं। वसा क्या है दोस्तों? वसा जो है सबसे अधिक ऊर्जा देता है, वो ऊर्जा का सबसे प्रचुर स्रोत हो जाएगा, ठीक है। टू का हो जाएगा सी, ठीक है, ए का डी, टू का सी, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही आ रहा है। प्रोटीन क्या है दोस्तों? प्रोटीन जो है हमारे शरीर की टूटे फूटे या ऊतकों की मरम्मत करता है, यानी शरीर का निर्माण करने का कार्य करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? शरीर की थ्री का हो जाएगा शरीर की संरचनात्मक सामग्री। फोर है स्वास्थ्य। स्वास्थ्य क्या है? स्वास्थ्य क्या है दोस्तों? स्वास्थ्य जो है जीने का आधार है। स्वास्थ्य सही रहेगा तो जीने का आधार आपका सही रहेगा। फोर का ए राइट आंसर होगा। भोजन क्या है दोस्तों? शरीर की समस्त ऊर्जा का स्रोत है। फाइव का बी, ठीक है। इस प्रकार ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। दोस्तों समझते हुए चलेंगे और आप पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, मेटाबॉलिज्म का संबंध किससे है? तो दोस्तों चयापचय यानी मेटाबॉलिज्म का संबंध जो है पाचन तंत्र यानी Digestive system से है। मेटाबॉलिज्म का संबंध पाचन तंत्र है। मेटाबॉलिज्म जो है ग्रहण किए गए भोजन को ईंधन में परिवर्तित करता करना होता है, जिसके फलस्वरूप शरीर को आवश्यक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। शरीर में उपस्थित विशिष्ट प्रोटीन व एंजाइम मेटाबॉलिक की रासायनिक प्रक्रियाओं को नियंत्रित करते हैं और प्रत्येक रासायनिक प्रक्रिया शरीर को अन्य कार्यों के साथ नियंत्रित करती है। तो दोस्तों मेटाबॉलिज्म को दो भागों में बांटा गया है, एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म में। जैसे कि हम कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा एंड विटामिन्स जो भी लिए, तो वो जो कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में ग्लाइकोजन में परिवर्तित होके जमा हो जाता है यकृत में और मांसपेशियों में, और जो प्रोटीन होता है अमीनो एसिड में परिवर्तित होकर पूरे शरीर में, एंड जो वसा होता है फैटी एसिड ग्लिसरॉइड में परिवर्तित होकर फैट हमारे एडिपोज टिश्यू के नीचे, तो इसको कहते हैं एनाबॉलिज्म। लेकिन जब हमको ऊर्जा की आवश्यकता होती है तो यही जो है जो आपका जमा हुआ है ये सभी ऊर्जा देते हैं, इसी को हम कैटाबॉलिज्म कहते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, स्थायी दांतों की कुल संख्या कितनी है? तो आप सबको पता है बत्तीस होते हैं, चार भागों में बांटा गया है, incisor, canine, premolar, molar. Question number nine है, कुल स्थायी दांतों की संख्या बत्तीस। क्वेश्चन नंबर दस है, शरीर के किस अंग से पायरिया संबंधित है? तो दोस्तों पायरिया जो है वह दांत से रिलेटेड है, जिसे विटामिन सी की कमी से हो जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है? तो दोस्तों water soluble and fat soluble, जिसमें वसा और फैट सोल्यूबल में बस तीन है, ए बी सी और एच, उसके अलावा सब वसा में घुलनशील है। और वसा में घुलनशील है कीड़ा, के I D A, कीड़ा, ठीक है, जो वसा में घुलनशील है, ठीक है, या ए डी ई के बोल सकते हैं या कीड़ा बोल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए डी ई के, ए वसा में घुलनशील है, जबकि बी सी और एच जो है जल में घुलनशील होता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्न में से उस विटामिन का नाम बताएं जो जल में घुलनशील हो सकता है। तो बी सी और एच जो है जल में घुलनशील होता है, वाटर सोल्यूबल होता है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, विटामिन बी। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्न में से कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील है? तो यहाँ पे बी सी और एच होता है, तो यहाँ पे विटामिन बी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्न में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो बी सी और एच होता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, विटामिन सी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किस विटामिन की कमी के कारण रतौंधी यानी कि नाइट ब्लाइंडनेस होता है? तो दोस्तों नाइट ब्लाइंडनेस जो होता है वो विटामिन ए की कमी से होता है। किसकी कमी से? विटामिन ए की कमी से रतौंधी।
तो इसकी रतौंधी को हम रेटिनॉल कहते हैं वैज्ञानिक भाषा में। इसकी कमी से नाइट ब्लाइंडनेस होता है और जीरोसिस कॉर्निया, जीरोफ्थैल्मिया रोग भी इसी की कमी से उत्पन्न होता है। जैसे कि जो रतौंधी होता है, आंखों में दो Cell होते हैं, rod cell and cone cell. Rod cell जो है अंधेरे उजाले में फ़र्क बताता है, रात में एक्टिव होता है। अगर ये खराब हो जाता है तो रात में नहीं दिखाई देता है। जो कोन Cell होता है वो रंग, वस्तुओं के रंगों को बताता है और जो प्रकाश में एक्टिव रहता है। और जब कोन Cell खराब हो जाता है तो हम वस्तुओं के रंग को नहीं पहचान पाते हैं। तो यहाँ पे जो रतौंधी होता है इसमें आंखों में धुंधला दिखाई देता है, रात रात को नहीं दिखाई देता। और रेटिना की जो रोड Cell होती है वो ग्रसित हो जाती है, रोडोप्सिन लेयर खराब हो जाती है। और दोस्तों जैसे कि आपको जो है डीप लेवल पर बताना ही पड़ेगा, अगर आप रतौंधी न पूछ करके ये पूछ दिया कि रतौंधी जो नाइट ब्लाइंडनेस जो रोग होता है उसमें आंखों का कौन सा Cell खराब होता है, तो रोड Cell, रोड Cell में जो रोडोप्सिन लेयर होती है वो खराब हो जाती है, जिसे रात को नहीं दिखाई देता, इसलिए इसको रतौंधी या नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं। आंखों से धुंधला दिखाई देता है। एक होता है कलर ब्लाइंडनेस। कलर ब्लाइंडनेस जिसे वर्णांधता कहते हैं, जिसको हम कलर विजन डिफिशियंसी भी कहते हैं, जिसमें रंगों में अंतर करने की क्षमता बाधित हो जाती है, यानी उसमें कौन Cell खराब हो जाता है, ठीक है, इसमें लाल और हरा देखने में दिक्कत होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है कि किसकी कमी के कारण रतौंधी होता है। ये अभी जस्ट मैं बताई हूँ, विटामिन विटामिन ए। अभी जस्ट वही क्वेश्चन पूछ दिया। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि इस विटामिन की कमी से रात्रि का अंधापन एंड नाइट ब्लाइंडनेस रतौंधी होता है, तो विटामिन ए। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि रतौंधी किसकी कमी से होता है, तो विटामिन ए। वही वही क्वेश्चन रिपीट है दोस्तों। विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है तो रतौंधी। क्वेश्चन नंबर बीस है, विटामिन ए का प्रमुख स्रोत क्या है? दोस्तों विटामिन ए का प्रमुख स्रोत जो है वो इसमें जो ऑप्शन दिया है इसमें एक गाजर जो है सबसे अच्छा स्रोत है। इसके अतिरिक्त यह विटामिन आम, अंडे की जर्दी, मछली, टमाटर, पपीता, हरी सब्जियां, पालक, सीताफल आदि में पाया जाता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है। इसकी कमी से आंखों में कई प्रकार के रंग रोग हो जाते हैं, रतौंधी, जीरो सिक्स कॉर्निया, ठीक है। यह विटामिन शरीर की सामान्य वृद्धि के लिए आवश्यक है दोस्तों। विटामिन ए को जो है वृद्धि कारक विटामिन भी कहा जाता है, संक्रमण रोधी संक्रमण रोधी विटामिन भी कहा जाता है और इसका निर्माण कैरोटीन पिगमेंट से होता है, तो इसको वृद्धि कारक विटामिन भी कहा जाता है। इस विटामिन की कमी से त्वचा सूख जाती है और उसमें दरारें पड़ जाती हैं। विटामिन उन तंतुओं की प्रतिरोधक में वृद्धि करता है जिन पर जीवाणुओं के आक्रमण होने से आशंका होती है। यह संक्रमण रो, रोगों से रक्षा करता है, इसलिए इसको संक्रमण रोधी विटामिन भी कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, विटामिन ए का प्रचुर स्रोत क्या है? तो जो इसमें ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, इसमें खुबानी जो है प्रचुर स्रोत हो जाएगा। वैसे सभी चीज़ों में सबसे ज़्यादा गाजर में पाया जाता है, लेकिन इसमें जो ऑप्शन दिया है इस ऑप्शन में खुबानी है, ठीक है। और इसके अतिरिक्त जो है विटामिन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ई एस्कॉर्बिक एसिड इसको वैज्ञानिक नाम है, और इसकी कमी से जो है कौन सा रोग हो जाता है? सॉरी दोस्तों, एस्कॉर्बिक एसिड जो है वो विटामिन सी का वैज्ञानिक नाम है। विटामिन ई को हम टेकोफेरॉल कहते हैं। क्या कहते हैं? जैसे मैंने आपको एक ट्रिक बताया था, रथ पर एक ट्रॉफी, तो विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल, बी का थायमिन, सी का एस्कॉर्बिक अम्ल, डी का कैल्सीफेरॉल, ई का टेकोफेरॉल, के का फिलोक्विनोन, एच का बायोटिन। तो ई की कमी से कौन सा रोग होता है? दोस्तों विटामिन ई जो होता है एंटी स्टर्लिटी विटामिन, यानी कि बांझपन रोधी विटामिन होता है, और इसको हम ब्यूटी विटामिन भी कहते हैं। तो इसमें प्रजनन संबंधी रोग हो जाएगा, ठीक है, नपुंसकता का रोग हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, क्वाशियोरकर रोग किस तत्व की कमी से होता है? तो दोस्तों क्वाशियोरकर एंड मरास्मस ये दोनों रोग प्रोटीन की कमी से होता है। क्वाशियोरकर एंड मरास्मस जो है किसकी कमी से होता है? प्रोटीन की कमी से होता है। और जो प्रोटीन होता है carbon hydrogen and oxygen, carbon hydrogen oxygen nitrogen व सल्फर नामक तत्वों से बनी होती है। याद रखिएगा, याद रखिएगा जो हमारा कार्बोहाइड्रेट और वसा और प्रोटीन, जिसमें से कार्बोहाइड्रेट कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के निश्चित मात्रा से मिलता बनकर मिला होता है, और जो हमारा वसा होता है कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अनिश्चित मात्रा से मिलकर बना होता है। जो हमारा प्रोटीन होता है carbon hydrogen oxygen nitrogen sulphur नामक तत्वों से बनी होती है। अतः हमारे पाचन क्रिया संस्थान के द्वारा अमीनो एसिड्स में बदल जाते हैं प्रोटीन। इन अमीनो एसिड्स का प्रयोग शरीर के द्वारा रक्त, मांसपेशियों, नाखूनों, त्वचा, बालों और आंतरिक अंगों के निर्माण के लिए किया जाता है। जो हमारे शरीर का निर्माण प्रक्रिया होता है प्रोटीन के द्वारा ही संपन्न होता है। इसकी कमी से क्वाशियोरकर एंड मरास्मस रोग हो जाता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, विटामिन डी किसमें पाया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे विटामिन डी किसमें पाया जाता है? मक्खन में, यकृत में, अंडा में, इन सभी में विटामिन डी पाया जाता है। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है। इसका सबसे अच्छा स्रोत सूर्य की किरणें हैं, सनराइज सनरेज है। वास्तव में सूर्य की किरणों के द्वारा विटामिन डी का निर्माण हमारी त्वचा यानी स्किन की कोशिकाओं के द्वारा होता है। याद रखिएगा, क्वेश्चन कुछ भी पूछ सकता है, इसलिए मैं डीपली बता रही हूँ। तो विटामिन डी का जो निर्माण होता है वो हमारी त्वचा की जो सूर्य की किरणों के द्वारा होता है। सूर्य की किरणों के द्वारा विटामिन डी का निर्माण हमारी त्वचा की इस यानी कि स्किन की कोशिकाओं द्वारा होता है।
जो कि यहाँ से निर्मित होकर रुधिर में मुक्त होता है। इसके अलावा मक्खन एंड यकृत, अंडा, दूध, मछली का तेल इत्यादि में भी विटामिन डी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन डी की कमी से बच्चों में सूखा रोग एंड रिकेट्स यानी रिकेट्स एंड वयस्कों में सूखा रोग या ऑस्टियोमलेशिया नामक बीमारी हो जाता है। यहाँ पे मैं इसको थोड़ा डीपली अच्छे से बताई हूँ, हेल्थ एजुकेशन के Playlist में जाएंगे तो विटामिन के बारे में। विटामिन डी जो है उसको कैल्सीफेरॉल कहते हैं, इसको एंटी रिकेटिक विटामिन भी कहा जाता है, नेचुरल विटामिन भी कहा जाता है, किडनी हार्मोन भी कहा जाता है। इसके जो प्रमुख है होते हैं D, vitamin D two and D three. Vitamin D two को अर्गो कैल्सीफेरॉल कहते हैं और विटामिन डी थ्री को कोले कैल्सीफेरॉल कहते हैं। जो डी टू है अर्गो कैल्सीफेरॉल, उसकी कमी से टिटेनी यानी अस्थियों में ऐंठन हो जाता है, और डी थ्री जो कोले कैल्सीफेरॉल होता है वो सूर्य की सीधी किरणों से प्राप्त होता है, जिसकी कमी से बच्चों में रिकेट्स यानी सूखा रोग और वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया, मृदुलास्थि and osteoporosis and type two diabetes हो जाता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, एंटी रिकेटिक विटामिन किसे कहते हैं? तभी जस्ट बताई हूँ, विटामिन डी को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है दोस्तों? कैल्सीफेरॉल। विटामिन डी का रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? अभी जस्ट मैं बताई हूँ, रिकेट्स यानी सूखा रोग हो जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, सूर्य प्रकाश का स्रोत है, तो विटामिन डी का स्रोत है सूर्य का प्रकाश। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, विटामिन डी एक का एक प्रमुख स्रोत है, तो सूर्य की रोशनी है। वही वही क्वेश्चन रिपीट होता है अलग अलग प्रकार से। क्वेश्चन नंबर तीस है, सूर्य की किरणों से प्राप्त होने वाली विटामिन है, तो विटामिन डी है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, कौन से निम्नलिखित विटामिन को सूरज की किरणों से प्राप्त किया जा सकता है? तो विटामिन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्न में से कौन सा विटामिन डी का एक अच्छा स्रोत माना जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे भी राइट आंसर क्या हो जाएगा? जब सूर्य की किरणें हैं तो सूर्य की किरणें ही होगा, अगर इसके अलावा दूसरा ऑप्शन रहेगा तब वहाँ पे आप चूज करेंगे, लेकिन सूर्य की किरणें रहेगा तो सूर्य की किरणें ही लगाएंगे। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, सूखा रोग या रिकेट्स किस विटामिन की कमी से होता है? तभी जस्ट मैं बताई हूँ, विटामिन डी।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, बच्चों को पर्याप्त कैल्शियम, विटामिन डी युक्त भोजन का प्रदान किया जाना चाहिए ताकि उन्हें क्या ना हो पाए, तो उन्हें क्या ना हो पाए दोस्तों, रिकेट्स ना हो पाए, ठीक है, सूखा रोग। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, आपको यहाँ पे मिलान करना है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, मिलान नहीं करना है, यहाँ पे आंसर देना है कि निम्न में से कौन सा विटामिन सूर्य की किरणों से प्राप्त किया जा सकता है, तो विटामिन डी। क्वेश्चन नंबर छत्तीस जो है आपको मिलान करना है, सुमेलित करना है। तो यहाँ पे देखना है विटामिन ए की कमी से क्या हो जाएगा, रतौंधी। तो ए का क्या हो जाएगा, फोर, ए का फोर किसमें दिया है, बी में। एंड विटामिन बी की कमी से क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखना होगा, बी की कमी से एनीमिया हो जाएगा, बी सिक्स की एंड बी ट्वेल्व की कमी से होता है, तो बी का वन हो जाएगा। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी एंड विटामिन डी की कमी से क्या हो जाएगा, रिकेट्स यानी सूखा रोग। इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, यहाँ पे भी मिलान करना है। यहाँ पे विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होगा, तो यहाँ पे मिलान नहीं करना है दोस्तों। यहाँ पे आपको ये कह रहा है कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, तो जो सुमेलित नहीं है वहाँ पे आपको टिक करना है। तो विटामिन डी सनलाइट से मिलता है, राइट है। विटामिन बी वन की कमी से थाई बी वन को थायमिन कहा जाता है, रासायनिक नाम, ये भी सही है। विटामिन बी टू को हम राइबोफ्लेविन कहते हैं, रासायनिक नाम, ये भी राइट है। एंड विटामिन बी थ्री की कमी से रिकेट्स नहीं होता है दोस्तों, रिकेट्स तो आपका विटामिन डी की कमी से होता है। तो जो बी थ्री होता है, बी थ्री की कमी से चर्मदाह रोग पेलाग्रा होता है, तो ये आपका गलत है, option number D. Question number अड़तीस है, रक्त का थक्का जमने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो दोस्तों आप सबको पता है रक्त का थक्का जमने के लिए विटामिन के जो है वो सहायक होता है। विटामिन के जो है सहायक होता है। विटामिन के को का रासायनिक नाम फिलोक्विनोन है और ये रक्त का थक्का जमाने के लिए जिम्मेदार होता है और प्रोथ्रोम्बिन के उत्पादन में मदद करता है। प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन जो होता है ये, ये भी रक्त के थक्का जमाने में मदद करते हैं, जिसका निर्माण जो है यकृत यानी लीवर में होता है। और थक्का न जमना एंड आंतों में प्रभावित पित्त की नली में अवशोषण अवरोध हो जाता है, प्रौढ़ावस्था में ऑस्टियोमलेशिया हो जाता है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, विटामिन जिसके कारण रक्त का थक्का जमता है तो विटामिन के है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, किस विटामिन की कमी से मनुष्य में हेमरेज का खतरा बढ़ जाता है? तो दोस्तों विटामिन के की कमी से हेमरेज का खतरा बढ़ जाता है, क्योंकि यह जो है रक्त स्राव में तथा घावों से अत्यधिक रक्त से बहने से बचाव करता है विटामिन के। इसकी कमी से रक्तहीनता, इसके मुख्य स्रोत हैं विटामिन के का टमाटर, पालक, बंद गोभी, सोयाबीन, मछली, फूलगोभी, गेहूं, अंडा, मांस। दोस्तों जो आपका हेमरेज होता है वो नसों में ही जो है ब्लड जम जाता है या नसें फट जाती हैं, उसको हेमरेज कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, बेरी बेरी नामक बीमारी किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है। यह विटामिन कार्बोहाइड्रेट्स के उपापचय में सहयोग करता है, याद रखिएगा। विटामिन बी वन एक्स्ट्रा भी जानकारी लेते रहिए। एंड स्नायु संस्थान के परिधीय तंत्रिका तंत्र को क्रियाशील करने के लिए यह विटामिन सक्रिय रूप से कार्य करता है। इसकी कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। थायमिन की कमी से वृद्धि रुक जाती है और भूख में कमी आ जाती है। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, किस तत्व की कमी के कारण बेरी बेरी होता है? तो विटामिन थायमिन, यहाँ विटामिन बी नहीं दिया है, थायमिन। विटामिन बी वन का वैज्ञानिक नाम क्या है? थायमिन। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या है? तो दोस्तों इसका रासायनिक नाम है साइनोकोबालामिन। साइनोकोबालामिन। तो साइनोकोबालामिन जो है, जैसे कि सभी विटामिन जो बी ग्रुप के हैं विटामिन, जैसे कि विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमिन है, बी टू का राइबोफ्लेविन है, बी थ्री का निकोटिनेमाइड है, बी फाइव का पेंटाथोनिक है, बी सिक्स का पैराडॉक्सिन है एंड बी सेवन का बायोटिन है एंड बी नाइन का फॉलिक अम्ल है। याद रखिएगा, क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। बी ट्वेल्व को रासायनोकोबालामिन यानी कि कोबाल्ट इसमें पाया जाता है, एक ही ऐसा विटामिन है विटामिन बी ट्वेल्व।
क्वेश्चन नंबर चौवालीस है कि रक्त अल्पता एवं रक्तगत अव्यवस्था का कारण है। तो रक्त अल्पता यानी कि एनीमिया पूछ रहा है, तो एनीमिया किसके कारण से होता है? बी ट्वेल्व की कमी से। किसकी कमी से? ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, बी ट्वेल्व की कमी से। यानी कि रक्त में हीमोग्लोबिन या रक्त कण की कमी हो जाने से एनीमिया अर्थात रक्त अल्पता रोग हो जाता है। हमारे शरीर की शिराओं में, धमनियों में जो खून प्रवाहित होता है उसमें करीब आधा भाग रक्त कणों का होता है। ये रक्त कण ऑक्सीजन को शरीर के विभिन्न ऊतकों तक पहुंचाने में कार्य करते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व को फॉलिक अम्ल रक्त कणों के निर्माण में सहायक भी होते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, लोहे की कमी से शरीर में कौन सी रोग हो जाए हो जाता है? लोहे यानी आयरन की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, शरीर में लौह तत्व की कमी से कौन सा रोग होता है? तो रक्त अल्पता यानी रक्त की कमी हो जाती है जिसे एनीमिया कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है कि बी ट्वेल्व की कमी से जुड़ा हुआ लक्षण है। दोस्तों बी ट्वेल्व की कमी से त्वचा पीला पड़ जाता है, मुंह में छाले पड़ जाते हैं, दृष्टि से जुड़ी समस्याएं होती हैं, ये सारी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बी ट्वेल्व जो है की कमी नवीन कोशिकाओं में उचित तरीके से गुणित होकर वृद्धि करने की क्षमता में कमी आ जाती है, जिससे नई कोशिकाएं तीव्रता से नहीं बनती हैं। त्वचा पीली पड़ने के साथ साथ एनीमिया के लक्षण भी प्रकट हो जाते हैं। अतः ऐसी स्थिति में दृष्टि संबंधी समस्याएं, मुंह में छाले आदि समस्याएं हो जाती हैं। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से याददाश्त खो जाने एवं पक्षाघात का भी खतरा रहता है, पैरालिसिस का। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है कि विटामिन की कमी से याददाश्त खो जाने और पक्षाघात का खतरा रहता है। तभी जस्ट मैं बताई हूँ, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से आपका याददाश्त खो जा सकता है और पक्षाघात भी होने का, पैरालिसिस होने का भी खतरा होता है। क्वेश्चन नंबर उनचास है, इनमें से कौन सा विटामिन शरीर की वृद्धि एवं शरीर को स्वस्थ रखने के लिए जिम्मेदार होता है? तो दोस्तों ये सभी जिसमें से सबसे मुख्य होता है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। जितने भी बी वर्ग के हैं वो सभी जो है हमारे शरीर की वृद्धि और विकास को स्वस्थ रखने के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट होते हैं। बी कॉम्प्लेक्स में कई विटामिन होते हैं, इसका मैंने आपको सभी का रासायनिक नाम बता दिया है। क्वेश्चन नंबर पचास है, सीलियक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो दोस्तों सीलियक रोग विटामिन डी की कमी से होता है। विटामिन डी और विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण होता है। सीलियक रोग छोटी आंत को नुकसान पहुंचाता है, जहां पर लोहा, फोलेट, फोलेट, विटामिन डी और विटामिन ट्वेल्व अवशोषित होते हैं।
क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, विटामिन सी की कमी से होता है, तो आप सबको पता है स्कर्वी होता है। इसका रासायनिक नाम साइन एस्कॉर्बिक एसिड यानी कि एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। विटामिन सी, विटामिन सी दोस्तों जो हमारा होता है, इसको यह ऊतकों में कोशिकाओं को परस्पर बांधे रखने में मदद करता है विटामिन सी। और इसमें घाव को भरना, आरबीसी का निर्माण करना, रोग निरोधक क्षमता यानी कि इम्यूनिटी पावर प्रदान करना, ये सभी कार्य होता है। व्यक्ति के शरीर में प्राकृतिक सुरक्षा का कार्य करता है विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। क्वेश्चन नंबर बावन है, निम्न में से किसमें विटामिन सी होता है? तो दोस्तों ये सभी ऑप्शन में हरी मिर्च जो होता है, जैसे कि जितने खट्टे पदार्थ वाले होते हैं उसमें तो विटामिन सी पाया ही जाता है, सबसे ज़्यादा आंवले में पाया जाता है। और जो इसमें ऑप्शन दिया हुआ है इसमें जो है आपका हरा मिर्च आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, निम्न में से कौन सा विटामिन घाव भरने में सहायक होता है? दोस्तों जो विटामिन सी होता है घाव भरने में सहायक, या खट्टे फलों तथा उसमें सबसे फलों में पाया जाता है जिसमें सबसे उत्तम होता है आपका आंवला। इसके अलावा यह खट्टे फलों, नींबू वंश के फलों में भी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसका प्रमुख कार्य ऊतकों में कोशिकाओं को परस्पर बांधे रखना और अंतरकोशिकीय पदार्थ में मैट्रिक्स, कोलेजन तंतुओं और दांतों के डेंटिन के निर्माण में सहायक होता है। इसकी कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। क्वेश्चन नंबर चौवन है, निम्न में से कौन एस्कॉर्बिक अम्ल का सबसे बढ़िया स्रोत है? स्रोत है एस्कॉर्बिक अम्ल यानी कि विटामिन सी का सबसे बढ़िया स्रोत यहाँ पे कौन है? आंवला है। आंवला ऑप्शन में रहेगा तो आंवला ही रहेगा, ठीक है। अमरूद में भी विटामिन सी पाया जाता है दोस्तों, नींबू में भी पाया जाता है, याद रखिएगा, लेकिन सबसे ज़्यादा इसमें पाया जाता है आंवले में। क्वेश्चन नंबर पचपन है, यहाँ पे आपको सही मिलान करना है। तो यहाँ पे आपको देखना है कि विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होगा। यहाँ पे सूखा रोग रिकेट्स, ए का टू हो जाएगा। विटामिन ए रतौंधी, बी का वन हो जाएगा। विटामिन बी ट्वेल्व जो है, बी टू जो है आपका खाज खुजली हो जाता है, तो सी का फोर हो जाएगा। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से एनीमिया यानी रक्त अल्पता हो जाता है, डी का थ्री हो जाएगा। इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, रोगों से सुरक्षा प्रदान करने वाले पोषक तत्व हैं। तो दोस्तों कार्य के आधार पर पोषक तत्वों को तीन भागों में डिवाइड किया गया है।
ऊर्जा प्रदान करने वाले जिसमें कार्बोहाइड्रेट एंड वसा होता है। शरीर का निर्माण करने वाले ऊतकों का टूट फूट को मरम्मत करने वाले में है आपका प्रोटीन एंड हमारे शरीर की रक्षा करने वाले, रोगों से रक्षा करने वाले विटामिन एंड मिनरल्स यानी खनिज लवण है। यहाँ पे क्या पूछा है कि रोगों से सुरक्षा प्रदान करने वाले पोषक तत्व हैं तो विटामिन एंड खनिज लवण आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर संतावन है, निम्न में से कौन सा पोषक तत्व गर्मी और ताकत प्रदान करता है? तो गर्मी और ताकत ये आपका कार्बोहाइड्रेट्स प्रदान करता है। ठीक है, इंडोरेंस वाले क्रियाओं में बात करेगा तो कार्बोहाइड्रेट्स ज़्यादा जरूरत होगा एंड स्ट्रेंथ यानी कि जो मसल्स बिल्डिंग की बात करेगा तो प्रोटीन की ज़्यादा आवश्यकता होगी। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, निम्न में से किसके लिए भोजन का मुख्य हिस्सा प्रोटीन होता है? दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं किसके लिए होता है। यहाँ पे शक्ति हो, शक्ति की बात आ गई, शक्ति में मसल्स बिल्डिंग होता है तो शक्ति प्रधानता वाले खेल और, और किसमें होता है तो यहाँ पे शक्ति प्रधानता वाले खेल राइट आंसर होगा, क्योंकि सहनशीलता के लिए तो दमखम के लिए कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे शक्ति प्रधानता वाले खेल जिसमें मसल्स बिल्डिंग की आवश्यकता होती है, इसलिए प्रोटीन को बॉडी बिल्डिंग फील्ड फूड भी कहा जाता है। प्रोटीन मांसपेशियों, रक्त, चमड़ी और हड्डियों और दूसरे हड्डियों के शरीर के तंतुओं और अंशों को बनाने या उचित स्थिति में बनाए रखने का आवश्यक होता है। यह शक्ति प्रधानता वाले खेल के लिए भोजन का प्रमुख हिस्सा होता है। प्रोटीन के प्रमुख स्रोत हैं मांस, मछली, फलियां, टमाटर, सोयाबीन, मूंगफली, दूध, पनीर, अंडे, ये सभी हैं। क्वेश्चन नंबर उनसठ है कि कार्बोहाइड्रेट लोडिंग परिभाषिक शब्द जो कि खिलाड़ियों द्वारा प्रयोग किया जाता है का अर्थ है वह ऊर्जा की मात्रा जिसको हम कर सकते हैं। तो लोडिंग शब्द ही है, तो लोडिंग मतलब ही होता है जमा करना। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हमारी मांसपेशियों में जमा करना। और यह जब हमको ऊर्जा की आवश्यकता होती है तो ग्लूकोज में कन्वर्ट होकर के हमको ऊर्जा देती है। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट लोडिंग का उपयोग जो है सहन शक्ति स्पर्धाओं में प्रदर्शन को बेहतर बनाने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर साठ है, भोजन की ऊर्जा को मापा जाता है। दोस्तों आप जानते हैं भोजन की ऊर्जा को कैलोरी में मापन किया जाता है, यानी कि कैलोरी जो है ऊर्जा की इकाई है। भोजन द्वारा मिलने वाली ऊर्जा की मूल्यवत्ता को ऊष्मा इकाइयों अर्थात कैलोरी या किलो कैलोरी के द्वारा मापा जाता है। एक कैलोरी ऊष्मा की वह मात्रा होती है जो एक ग्राम जल का ताप एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक होती है। याद रखिएगा ये वेरी इंपॉर्टेंट है कि एक कैलोरी की मात्रा कितना होती है। तो एक कैलोरी की ऊष्मा की वह मात्रा होती है जो एक ग्राम जल का तापमान एक ग्राम एक ग्राम जल का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक होती है, जितना ऊर्जा उतना ही एक कैलोरी होता है। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, हमारे शरीर में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो दोस्तों कार्बोहाइड्रेट है, क्योंकि ये तुरंत क्विक एनर्जी सोर्स है, तुरंत ऊर्जा देता है। जैसे कि आप जानते हैं कार्बोहाइड्रेट जो है वो दो प्रकार का होता है, सिंपल शुगर एंड कॉम्प्लेक्स, सरल कार्बोहाइड्रेट एंड कठिन कार्बोहाइड्रेट, जटिल कार्बोहाइड्रेट। जो सरल शर्करा होता है इसके अंतर्गत मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड एंड जटिल कार्बोहाइड्रेट के अंतर्गत पॉलीसैकेराइड होता है। जो मोनोसैकेराइड होता है शर्करा के यानी ग्लूकोज के एक अणु से होता है, जिसमें ग्लूकोज, फ्रक्टोज, ग्लैक्टोज होता है। ग्लूकोज जो है रक्त शर्करा भी कहा जाता है, जिसमें गन्ने का, चुकंदर का या जिसे प्राप्त चीनी से होता है, जिसका तुरंत पाचन हो जाता है। एंड फ्रक्टोज जो है फलों और शहद में पाया जाता है, जिसमें सबसे ज़्यादा शहद में फ्रक्टोज पाया जाता है, इसको फूड शुगर भी कहा जाता है। ग्लैक्टोज जो है दूध संबंधी उत्पादों में मिल्क शुगर भी कहा जाता है। दूसरा होता है डाइसैकेराइड। डाइसैकेराइड क्या होता है? जो शर्करा यानी ग्लूकोज के दो अणु से मिलकर बनता है, जैसे माल्टोज, सुक्रोज, लैक्टोज। माल्टोज जो है ग्लूको ग्लूकोज के दो अणु से मिलकर बना होता है, जिसमें माल्ट शुगर और अनाज की शर्करा इसमें आती है। सुक्रोज जो है गन्ने की शर्करा गन, गन्ने चुकंदर से प्राप्त होता है। लैक्टोज जो है वो भी दूध डेयरी के उत्पादन से मिलता है। तीसरा होता है पॉलीसेकेराइड, जो शर्करा के दो से अधिक अणुओं से मिलकर बना होता है। पॉलीसेकेराइड के अंतर्गत glycogen, starch, cellulose and chitin होता है। क्वेश्चन नंबर बासठ है, रासायनिक संगठन के आधार पर कार्बोहाइड्रेट को कितने श्रेणियों में बांटा गया है? तो दोस्तों रासायनिक संगठन के आधार पर कार्बोहाइड्रेट को मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड, पॉलीसेकेराइड तीन श्रेणियों में बांटा गया है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है कि एक लंबी दूरी की धावक को खुराक में सबसे अधिक किसकी आवश्यकता होती है? तो आप जानते हैं सहनशीलता वाले खेलों में ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तो ऊर्जा कौन प्रदान करता है? कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट सारी गतिविधियों में ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। ये शरीर को तेजी से ऊर्जा एवं ताकत प्रदान करता है और शरीर में लंबे समय के लिए इन्हें भंडारित नहीं किया जा सकता। जिन खेल क्रिया गतिविधियों में अधिक सहनशक्ति की आवश्यकता होती है वहाँ खुराक में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बढ़ा दी जानी चाहिए। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, एक लंबी दूरी के धावक में अत्यधिक मात्रा किसका होना चाहिए? तो सहनशीलता जहाँ पे आएगा कार्बोहाइड्रेट आएगा, स्ट्रेंथ या मसल्स बिल्डिंग आएगा तो वहाँ पे प्रोटीन होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, भोजन में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो कार्बोहाइड्रेट है। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, एक किशोर व्यक्ति में भोजन के कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा का अनुपात कितना होना चाहिए? तो दोस्तों फोर वन वन, यानी चार भाग कार्बोहाइड्रेट तो एक एक भाग आपका प्रोटीन और वसा होना चाहिए। जैसे कि आप जानते हैं जो हमारा कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा का जो परसेंटेज है, सबसे ज़्यादा हम कार्बोहाइड्रेट लेते हैं जो पचपन से साठ परसेंट लेते हैं। प्रोटीन जो है दस से परसेंट पंद्रह परसेंट चाहिए होता है और वसा जो है बीस से तीस परसेंट। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, संतुलित आहार में होना चाहिए। तो दोस्तों जिस आहार में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, जल, इन सब का संतुलित या उचित मात्रा विद्यमान हो उसे ही संतुलित आहार कहते हैं। तो इसमें प्रोटीन, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट सभी चीज़ें बैलेंस डाइट यानी संतुलित आहार में होनी चाहिए। एंड क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, ग्लाइकोजन योजक को किस कार्यकलाप में लाभकारी माना जाता है? तो ग्लाइकोजन योजक यानी जो कार्बोहाइड्रेट लोडिंग है, यह मुख्यतः इसमें जो ग्लाइकोजन योजक एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट ही होता है और जिसमें सहनशीलता वाले खेलों में ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? सहिष्णुता यानी एंडोरेंस। तो कार्बोहाइड्रेट योजक को प्रायः कार्बोहाइड्रेट लोडिंग भी कहा जाता है। यह व्यक्ति को कम थकान के साथ ऊर्जा प्रदान करता है जो शारीरिक गतिविधियों के लिए आवश्यक होती है। यह एथलीटों के लिए सबसे लाभकारी है, जिसमें मुख्यतः सहिष्णुता या एंडोरेंस शामिल होता है। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, मांसपेशी कार्य में ऊर्जा प्रदान करने वाले तीन मूल खाद्य पदार्थ हैं। तीन मूल खाद्य पदार्थ कौन है दोस्तों? तीन मूल है आपके कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा, यानी ए, सी और ई। ए, सी और ई, क्योंकि विटामिन और मिनरल्स ये ऊर्जा नहीं देते हैं बल्कि हमारे शरीर के रोगों से रक्षा करते हैं, और जो ऊर्जा देने वाले कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा है, इनको पचाने में, इनके चयापचय में मदद करता है। क्वेश्चन नंबर सत्तर है कि निम्न में से किसमें ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है? तो ऊर्जा प्राप्त विटामिन और खनिज लवण में नहीं होता है, तो यहाँ पे विटामिन आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये हमारे शरीर को रोगों से रक्षा प्रदान करती है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, इनमें से कौन सा एक कोई भी ऊर्जा प्रदान नहीं करता? तो विटामिन हो जाएगा यहाँ पे। अब विटामिन मिनरल्स दोनों दिया रहेगा तो मिनरल्स यानी खनिज लवण भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है कि शरीर में विटामिन और मिनरल्स का मुख्य कार्य क्या है? तो दोस्तों शरीर में विटामिन और मिनरल्स का मुख्य कार्य होता है साधारण वृद्धि, विकास और उपापचय को प्राप्त करना। याद रखिएगा, ये शरीर को रोगों से रक्षा तो करता ही है, बट जो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा है, जो ऊर्जा प्रदान करने वाले पोषक तत्व है, उन सबको पचाने में मदद करता है, चय अपचय में मदद करता है, वृद्धि विकास में मदद करता है।
क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है कि निम्न में से सबसे कम कैलोरी प्रदान करने वाला खाद्य पदार्थ कौन सा है दोस्तों? तो यहाँ पे आपका गाय का दूध आपका हो जाएगा। जैसे कि सबसे कम कैलोरी जो ऑप्शन दिया है उसमें सबसे कम कैलोरी गाय का दूध होता है। जैसे कि संयुक्त राज्य अमेरिका विभाग United State Department of Agriculture USDA के मानक के अनुसार प्रति 100 ग्राम गाय के दूध में बयालीस कैलोरी और प्रति सौ ग्राम अंडे में 115 कैलोरी, प्रति 100 ग्राम मक्खन में 717 कैलोरी और प्रति 100 ग्राम पनीर में 402 कैलोरी पाई जाती है। अतः विकल्प एक गाय का दूध आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा कम कैलोरी गाय का दूध इसमें, और सबसे ज़्यादा कैलोरी किसमें पाया जा रहा है? मक्खन में 717 कैलोरी प्रति सौ ग्राम। क्वेश्चन है चौहत्तर है कि निम्नलिखित खाद्य पदार्थों में सबसे में से किसमें कैलोरी सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है? तो सबसे ज़्यादा अभी जस्ट बताई हूँ, प्रति सौ ग्राम में सात सौ सत्रह कैलोरी होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मक्खन। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, कार्य के आधार पर भोजन को कितने भागों में बांटा गया है? तो तीन भागों में बांटा गया है। प्रथम है ऊर्जा प्रदान करने वाले, दूसरा है शरीर निर्माण करने वाले, तीसरा है शरीर की रक्षा करने वाले। तो ऊर्जा प्रदान करने वाले में कार्बोहाइड्रेट वसा हो जाता है, शरीर का निर्माण करने वाले टूट फूट की मरम्मत करने वाले प्रोटीन हो जाता है, एंड शरीर की रक्षा करने वाले में आपका मिनरल्स यानी विटामिन यानी विटामिन और खनिज लवण हो जाता है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, वसा का अच्छा स्रोत है। तो दोस्तों वसा का इसमें सबसे अच्छा स्रोत हो जाएगा मक्खन। उसके अलावा आपका बादाम, मूंगफली, जितने भी तेली चीज़ें हैं ये सब भी आपके वसा का स्रोत होंगे, जिसमें सबसे अच्छा स्रोत है मक्खन। ठीक है, और वसा भी जो है भोजन का एक अत्यंत आवश्यक तत्व है। वसा भी एक रासायनिक यौगिक है जो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से बना है। वसा के स्रोत है आपके जैसे कि एनिमल्स फैट एंड वनस्पति फल स्रोत। पशुओं से संबंधित जैसे कि वसा प्राप्ति की पशुओं से भी होता है, जैसे मक्खन वसा का अच्छा स्रोत है, घी, दही, मछली, तेल, दूध, पनीर, मांस, अंडा। वनस्पति से सूखे मेवे, तिल, नारियल, सोयाबीन, अनाज, सरसों का तेल, अलसी, बिनौले आदि। दोस्तों जो वसा होता है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, वसा प्राप्ति का मुख्य साधन है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, सबसे अच्छा माना जाएगा आपका मक्खन। मक्खन वसा प्राप्ति का सबसे अच्छा स्रोत। जैसे कि हमारा जो वसा होता है ये जो है दो भागों में बटा होता है, एक सेचुरेटेड, अनसेचुरेटेड और सेचुरेटेड। जो सेचुरेटेड फैट होता है वो अनसेचुरेटेड फैट होता है वो बॉडी के लिए अच्छा होता है, और जो सेचुरेटेड होता है बॉडी के लिए उतना अच्छा नहीं होता है। जो सेचुरेटेड होता है यानी कि संतृप्त वसा वो 20 डिग्री तापमान पर ठोस अवस्था में रहता है, जिसमें ट्राइग्लिसराइड, कार्बन अणुओं के कोई डबल बॉन्ड नहीं होते हैं। इसमें जंतु वसाएँ जैसे कि मीट, पोल्ट्री उत्पाद, डेयरी उत्पाद, सब्जियाँ, फल, नारियल तेल, मक्खन, ताड़ का तेल, चॉकलेट जंतु वसा में अंतर्गत आते हैं। जैसे मछली आपका अपवाद है। अनसेचुरेटेड में आपका 20 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर तरल अवस्था में रहता है। अनसेचुरेटेड फैट जो है अच्छा गुड फैट होता है, जिससे कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रण रखता है, स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। वनस्पतियों से प्राप्त वसाएँ होती हैं, इसमें अपवाद नारियल का तेल है। कम से कम वन डबल बॉन्ड इसमें होता है, जैसे कि omega six and omega three fatty acid, जिसमें अंतर्गत बादाम, काजू, मूंगफली, सूरजमुखी और सोयाबीन आदि आता है। दोस्तों अनसेचुरेटेड फैट जो है वो एच डी एल अधिक होता है और एल डी एल कम होता है। जो हमारा कोलेस्ट्रॉल होता है दो प्रकार का होता है, एच डी एल और L D L. H D L यानी हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन और एल डी एल मतलब होता है low density lipoprotein. H D L जो है हमारे लिए बॉडी के लिए अच्छा होता है, जो कि एल डी एल जो है बॉडी के लिए अच्छा नहीं होता। तो जो अनसेचुरेटेड फैट है उसमें एच डी एल की मात्रा अधिक होती है, जो बॉडी के लिए गुड फैट होता है। एल डी एल की मात्रा अगर बढ़ जाए यानी लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन की, तो यह शरीर व स्वास्थ्य के लिए घातक होता है। दोस्तों एक होता है ट्रांस फूड। जो ट्रांस फूड होता है वो हाइड्रोजनेटेड होता है, जिसमें डालडा, वनस्पति, बेकरी उत्पाद, फास्ट फूड, पिज्जा, पकौड़े, चिप्स आदि आते हैं, जो संतृप्त की यानी कि सेचुरेटेड की तरह कार्य करते हैं। इसको एकदम नहीं खाना चाहिए, यानी सबसे अधिक अनसेचुरेटेड फैट खाना चाहिए और सेचुरेटेड फैट पर नियंत्रण रखना चाहिए और ट्रांस फैट को प्रतिबंधित एकदम थोड़ा भी नहीं खाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, मोटापे के निम्नलिखित कारण है। क्या है दोस्तों मोटापे का कारण? मोटापा का कारण है कम व्यय की अपेक्षा अधिक कैलोरी लेना, यानी जितना आप काम कर रहे हैं, ऊर्जा को इन्वेस्ट कर रहे हैं, अगर उससे ज़्यादा कैलोरी लेंगे तो जो एक्स्ट्रा कैलोरी रहेगा वो फैट के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी कि एक सामान्यतः सक्रिय व्यक्ति को तीन हज़ार से आठ हज़ार कैलोरी तक प्रतिदिन आवश्यकता हो सकती है, सक्रिय व्यक्ति को जो काम कर रहा है। यह मात्रा व्यक्ति के आकार, भार, आयु, शारीरिक दशा और प्रतिदिन किए जाने वाले कार्य की तीव्रता के आधार पर निर्भर करता है। यदि कोई व्यक्ति अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में कैलोरी ग्रहण करे और कम मात्रा में व्यय करे तो उसे मोटापा यानी ओबेसिटी की संभावना बढ़ जाती है।
क्वेश्चन नंबर उन्यासी है, मोटापे का कारण है। तो दोस्तों यहाँ पे मोटापे का कारण हो जाएगा अत्यधिक कैलोरी ग्रहण करना, आवश्यकता से अधिक, जितना आपको ज़रूरत है उससे ज़्यादा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, अस्सी है कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी दोस्तों? तो यहाँ पे आपका हो जाएगा यकृत ग्रंथि, जो लीवर होता है वो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है और सबसे छोटी ग्रंथि होती है पिट्यूटरी। लेकिन अंतःस्रावी ग्रंथियों में सबसे बड़ी जो है थायराइड ग्रंथि होती है। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है तो यकृत यानी लीवर। क्वेश्चन नंबर बयासी है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग, सबसे बड़ा अंग की बात करेगा तो वहाँ पे त्वचा हो जाता है, तो इसमें से कोई नहीं आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, रासायनिक रूप से लिपिड को किस रूप में जाना जाता है? तो रासायनिक रूप से लिपिड को वसा के रूप में जाना जाता है, तो वसा को हम लिपिड भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, निम्न में से कौन सा रासायनिक रूप से लिपिड के रूप में जाना जाता है? तो अभी जस्ट बताई हूँ, वसा। क्वेश्चन नंबर पचासी है, वसा न केवल हमारे स्वाद को बढ़ाता है बल्कि हमारे किसकी रक्षा करता है दोस्तों? तो वसा जो है वह हमारे बाल की रक्षा करता है। तो बालों की रक्षा के लिए हम सेचुरेटेड अनसेचुरेटेड यानी जो गुड फैट है उसे खाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर छियासी है, आयरन किस खाद्य पदार्थ में उपलब्ध होता है? दोस्तों आयरन जो है वह अंडे और मांस, पनीर, हरी सब्जियों इन सभी में पाया जाता है। लोहा तथा यानी आयरन लाल रक्त कोशिकाओं में ऑक्सीजन युक्त यौगिक हीमोग्लोबिन पैदा करने में सहायक होता है। हीमोग्लोबिन जो है हीम प्लस प्रोटीन ग्लोबिन, ये हीम से मतलब होता है आयरन और ग्लोबिन से मतलब प्रोटीन, यानी कि आयरन और प्रोटीन से मिलकर हीमोग्लोबिन होता है जो ऑक्सीजन को लेकर के समस्त कोशिकाओं तक पहुंचाता है। और यह जो आपका आयरन होता है खनिज, मांस, मछली, जिगर, अंडों, हरी सब्जियों, शलजम, पनीर, गेहूँ, खमीर से मिलता है। शरीर को प्रतिदिन लगभग 10 मिलीग्राम आयरन की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर सतासी है, एनीमिया रक्त की कमी का मुख्य घटक कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पे रक्त की कमी हो जाती है, तो यहाँ पे रक्त की राइट आंसर क्या हो जाएगा? हीमोग्लोबिन की कमी। जब रक्त की कमी होगा तो उसमें हीमोग्लोबिन की भी कमी होगी, जिससे हमको कमजोरी हो जाती है। क्वेश्चन नंबर अठासी है कि हीमोग्लोबिन बनाने के लिए किस तत्व की आवश्यकता होती है? तो लोहा की यानी आयरन की।
क्वेश्चन नंबर नवासी है, लोहे से क्या निर्मित किया जाता है जिसे हम आहार से प्राप्त करते हैं? तो वो आपका लोहे, लोहे से क्या निर्मित किया जाता है? हीमोग्लोबिन। और इसकी कमी से रक्त की कमी हो जाती है, जिससे सुरक्षा एवं शरीर जो है दुर्बल हो जाता है। और जिसमें जो ग्लोबिन नामक प्रोटीन होता है, हीम नामक लाल रंग के पदार्थ से जुड़ी रहती है। रुधिर का रंग लाल हीम के कारण ही यानी ही होता है। हीम की वलय के केंद्रीय भाग लौह आयरन का होता है। प्रति सौ ग्राम सौ एम एल रुधिर में पंद्रह ग्राम हीमोग्लोबिन होता है, याद रखिएगा। हीमोग्लोबिन शरीर में गैसों यानी ऑक्सीजन के परिवहन में सहायक होता है। क्वेश्चन नंबर नब्बे है कि निम्न में से कौन सा शब्द वृद्धि को व्यक्त करता है? तो दोस्तों वृद्धि और विकास, वृद्धि में लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, वजन इसमें वृद्धि होता है, जिसमें एक निश्चित समय तक वृद्धि होता है, जबकि विकास जो है अनवरत चलता रहता है। तो दोस्तों ये जिसको वृद्धि को मापा जा सकता है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा लंबाई, वजन में परिवर्तन। ठीक है। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, स्टार्च का अच्छा स्रोत है। स्टार्च क्या है? कार्बोहाइड्रेट है, इसमें से पॉलीसैकेराइड्स है। तो स्टार्च का सबसे अच्छा स्रोत है इसमें, ये जटिल कार्बोहाइड्रेट है, तो स्टार्च का सबसे अच्छा स्रोत है गेहूं। यह ग्लूकोज का अणु का बहुलक होता है। इनमें चीनी के कई किस्म के अणु रासायनिक तौर पर मिले होते हैं। ये डबल रोटी, अनाज, गेहूं, बाजरा, चावल, स्टार्च वाली सब्जियों, सभी दालों, चना, मूंग, राजमा आदि मिलते हैं। इसका बुनियादी कार्य शरीर को खासतौर पर दिमाग की तंतु प्रणाली को ऊर्जा, ताकत प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर बानवे है, स्टार्च का सबसे अच्छा स्रोत है, तो यहाँ पे भी आपका राइट आंसर हो जाएगा गेहूं। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, पाचन तंत्र से संबंधित कौन सा अंग है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, वेरी इजी क्वेश्चन, छोट आंत यानी कि इंटेस्टाइन है। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है कि जॉन्डिस रोग निम्न में से कौन सा अधिक लाभकारी होता है? जॉन्डिस यानी कि जो पीलिया होता है, इसे सबसे ज़्यादा लाभकारी होता है गन्ना। और जो जॉन्डिस है, पीलिया है, इसमें यकृत प्रभावित हो जाता है।
जैसे कि कभी-कभी होता है कि बहुत एक्सेस मात्रा, ज़्यादा मात्रा में जो आरबीसी मरता है तो मरे हुए आरबीसी से जो है आपका बिलीरुबिन और पित्तरस का निर्माण होता है। तो कभी-कभी क्या होता है कि बहुत ज़्यादा होने से जो, जो यकृत में बहुत ज़्यादा मात्रा में पित्तरस बनने लगता है और बिलीरु और जो यकृत की जो क्षमता होती है लीवर की, वो रक्त में से बिलीरुबिन को या पित्तरस को अलग करने की क्षमता खत्म हो जाती है, जिससे रक्त में जो है पित्तरस या बिलीरुबिन जो है दौड़ने लगता है, जिसके कारण जो है शरीर का रंग पीला हो जाता है, इसे जॉन्डिस कहते हैं। इसमें यकृत जो है प्रभावित होता है। नेक्स्ट है टैलिन नामक एंजाइम किसमें पाया जाता है? दोस्तों हमारे लार में पाया जाता है। हमारे लार मुख में तीन जोड़ी जो है लार ग्रंथियां होती हैं, पैरोटिड, सबमैंडिबुलर, सबलिंगुअल, जिसमें से लार यानी टैलिन नामक एंजाइम और लाइसोजाइम एंजाइम निकलता है। तो जो टैलिन एंजाइम होता है यह कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, जो स्टार्च को माल्टोज में बदलता है। यह हमारे किसमें होता है? लार में होता है। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, स्टीएप्सिन या लाइपेज वसा को ग्लिसरीन के रूप में कहाँ पर परिवर्तित किया जाता है? तो दोस्तों ये तो एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन ये सभी हमारे अग्नाशय ग्रंथि से स्रावित होते हैं एंजाइम, और ये सभी कहाँ पे जाके मिलते हैं? इसकी नली जुड़ी होती है छोटी आंत के पहले भाग डोडिनम में, और पित्तरस का नली भी, पित्ताशय नली भी जुड़ा रहता है इसमें, छोटी आंत के पहले भाग डोडिनम में। तो यहीं भी आकर के सभी जो है भोजन को परिवर्तित करते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? छोटी आंत। जो आपका एमाइलेज होता है वो लाइपेज जो होता है वो वसा का पाचन करता है। लाइपेज किसका पाचन करता है? वसा का पाचन करता है। लाइपेज वसा का पाचन करता है, बाइल के साथ यानी पित्तरस के साथ मिलकर फैटी एसिड व ग्लिसरॉल में बदलता है फैट को। और एमाइलेज जो है कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलता है। ट्रिप्सिन जो है वो पॉली प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड में बदलता है, यानी प्रोटीन को अमीनो एसिड में। प्रोटीज भी आपका प्रोटीन को अमीनो एसिड में। और फास्फोलाइपेज भी स्रावित होता है अग्नाशय से, जो फास्फोलिपिड्स को से वसीय अम्ल को अलग कर देता है। एस्टरेज भी होता है जो कोलेस्ट्रॉल को अलग करता है।
क्वेश्चन नंबर संतानवे है, अमाशय यानी स्टमक से निम्न में से कौन सा अमाशय रस स्रावित होता है? दोस्तों हमारा जो स्टोमच होता है, अमाशय होता है, इससे जो है पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज स्रावित होता है एंजाइम एंड जो एसिड होता है एचसीएल। जो हमारे अमाशय होता है इसमें गैस्ट्रिक ग्लैंड यानी जठर ग्रंथि होता है, जठर ग्रंथि से जठर रस यानी कि गैस्ट्रिक जूस निकलता है, जो रंगहीन अम्लीय अम्ल तरल होता है, जिसका पीएच मान जीरो पॉइंट नाइन से वन पॉइंट फाइव होता है। और जठर रस, जठर रस से आपका HCl, hydrochloric acid and enzyme में आपका पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज और म्यूसिन स्रावित होता है। तो यहाँ पे ये राइट आंसर क्या हो जाएगा, एच सी एल होगा एंड पेप्सिन होगा, ठीक है, एच सी एल होगा एंड पेप्सिन होगा। तो यहाँ पे केवल आपका वन और टू आपका राइट होगा। यहाँ पे ट्रिप्सिन जो है अग्नाशय से स्रावित होता है, तो यहाँ पे एच सी एल और पेप्सिन होगा। तो इसमें जो एंजाइम होता है पेप्सिन, वो एच सी एल की उपस्थिति में प्रोटीन से संबंधित भोज्य पदार्थों पर क्रिया करके पेप्टोन में बदलता है। और रेनिन जो होता है दूध को कैसीन में बदलता है, यानी कि नवजात शिशु में ज़्यादा पाया जाता है। और जो गैस्ट्रिक लाइपेज होता है वो कम मात्रा में उपस्थित होता है, फैट यानी कि लिपिड को पचा, पचाता है। जो म्यूसिन होता है अमाशय की आंतरिक दीवारों पर परत बनाकर एच सी एल से के प्रभाव से रक्षा करती है, नहीं तो एच सी एल जो है अमाशय की दीवार को काट सकता है। दोस्तों अमास जो अमाशय यानी स्टोमच होता है, यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है, याद रखिएगा। यहाँ पे प्रोटीन और वसा के पाचन की शुरुआत होती है। एंड जो एच सी एल होता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जो भोजन के साथ आए हुए जहरीले पदार्थों, कीटाणुओं तथा कंकड़ पत्थर को गलाकर नष्ट कर देती है तथा निष्क्रिय एंजाइमों को सक्रिय एंजाइमों में बदलती है, जो एच सी एल होता है। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, कोष्ठबद्धता कॉन्स्टिपेशन का कारण है। दोस्तों इसमें जल की कमी हो जाती है आपके शरीर में, पानी की कम मात्रा लेने से कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, यानी कि पानी की कम मात्रा लेने के कारण कोष्ठबद्धता का खतरा बढ़ जाता है। इसके कारण बड़ी आंत में काइम के पीछे खिसकने की दर कम हो जाती है, यानी जो लुगदी बना होता है पचा हुआ भोजन, उसको जो है अनपचा भोजन होता है उसको पीछे खिसकने में खिसकने की दर कम हो जाती है, जाने से इसमें सूखे व कड़े मल का संचय हो जाता है, इसी को कब्ज कहते हैं। यह प्रायः समय से मल त्याग न करने की बुरी आदत के कारण भी होता है।
क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, मानवीय पाचन तंत्र में अपेंडिक्स का मुख्य कार्य क्या होता है? तो दोस्तों जैसे कि पहले जो होता था, हमारे जो बड़ी आंत होता था, बड़ी आंत में एक पूंछ होता था, पूंछ की तरह भाग होता था, जहाँ पे आपका छोटी आंत बड़ी आंत के साथ मिलती है उसी के नीचे। तो ये जो है पहले पाचन क्रिया में सहायता प्रदान करता था, यानी सेलुलोज को पाचन में सहायता करता था, लेकिन अब इसको, इसका कोई काम नहीं है, ये एक अवशेषी अंग हो गया है। तो पाचन क्रिया में सहायता करने में ये उपयोग होता था, अब नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर सौ है कि मानव शरीर के पाचन तंत्र में अपेंडिक्स सहायक है। तो यहाँ पे पाचन क्रिया में सहायक होता है, अब नहीं है ये, अब ये अवशेषी अंग हो गया है। क्वेश्चन नंबर एक है, जब आप शराब पीते हैं तो उसका लगभग दस से पंद्रह परसेंट आपके निम्न में से किसमें अवशोषित होता है? तो दोस्तों यह पेट यानी औषधियों और एल्कोहल का जो अवशोषण होता है वो आमाशय यानी कि स्टोमच में होता है। जैसे कि आपका पाचन जो है प्रारंभ हो जाता है मुख से ही, जैसे मुख में आपका लार में टायलिन एंजाइम होता है तो पाचन मुख से ही प्रारंभ हो जाता है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन या भोजन का पाचन, और पूर्ण पाचन पूर्ण अवशोषण होता है आपका छोटी आंत में। लेकिन आप ये ध्यान रखिएगा, जो औषधि और एल्कोहल का जो पाचन होता है, अवशोषण होता है, वो आमाशय यानी कि स्टोमच में होता है, ठीक है। औषधि और एल्कोहल का अवशोषण आमाशय यानी स्टोमच में होता है, और पचे हुए भोज्य पदार्थों का पूर्ण अवशोषण छोटी आंत में होता है। जल तथा खनिज पदार्थों का अवशोषण जो है वो होता है बड़ी आंत में, यानी पानी, नमक, ग्लूकोज को सोखना होता है, जिससे कि शरीर में इसकी मात्रा संतुलित बनी रही, एक कार्य बड़ी आंत में होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो है कि खिलाड़ियों को नमक अधिक लेना चाहिए, क्यों? दोस्तों खिलाड़ी जो खेलते हैं तो अधिक पसीना आता है तो नमक भी बाहर निकल जाता है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पसीना निकलने की वजह से शरीर में नमक की मात्रा कम हो जाती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन है, इनमें से कैल्शियम की प्राप्ति सबसे अच्छा स्रोत कौन है? तो इसमें जो है कैल्शियम की प्राप्ति का सबसे अच्छा साधन कौन है? तो दूध है। दूध कैल्शियम का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। प्रति सौ ग्राम दूध में बारह परसेंट राइबोफ्लेविन विटामिन प्रति सौ ग्राम दूध में बारह percent riboflavin, vitamin B two, अठारह परसेंट विटामिन बी ट्वेल्व और ग्यारह परसेंट तक कैल्शियम पाया जाता है। भोजन में कैल्शियम की कमी के कारण उपा उपापचयी क्रिया प्रभावित होती है, मेटाबॉलिज्म क्रिया। क्वेश्चन नंबर चार है, ग्लाइकोजन के भंडार हेतु उत्तरदायी अंग है। दोस्तों ग्लाइकोजन जो है लीवर में यानी किडनी में, लीवर यानी कि जो यकृत होता है उसमें जो है भंडारित होता है। जब हमको ऊर्जा की आवश्यकता होती है तो वह जो है जो ग्लाइकोजन होता है पुनः ग्लूकोज में कन्वर्ट होकर के ऊर्जा प्रदान करता है। जैसे कि दोस्तों हमारे जो अग्नाशय होता है जिसको हम मिक्स ग्लैंड करते हैं, उसके लैंगरहैंस दीपिकाओं से चार कोशिकाएं यानी कि अल्फा कोशिका से ग्लूकेगान, बीटा कोशिका से इंसुलिन, अल्फा डेल्टा कोशिका से सोमेटोस्टेटिन, एफ कोशिका से पॉलीपेप्टाइड नामक हार्मोन निकलता है। इसमें जो अल्फा कोशिकाएं होती हैं जिससे ग्लूको ग्लूकेगान हार्मोन उत्पन्न होता है। ग्लूकेगान जो है यकृत को उत्प्रेरित करके ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है, जिसके कारण रक्त में ग्लूकोज का स्तर बढ़ जाता है। और बीटा कोशिका से इंसुलिन नामक हार्मोन उत्पन्न होता है जो रक्त में उपस्थित ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदल बदलता है और इसके कारण रक्त में ग्लूकोज का स्तर कम हो जाता है। जो डेल्टा कोशिका होता है उससे सोमेटोस्टेटिन नामक हार्मोन उत्पन्न होता है जो ग्लूकोज एवं इंसुलिन के अत्यधिक स्राव को रोकता है, बैलेंस बना के रखता है और ऊर्जा स्वांगीकरण यानी पचे हुए भोजन को ऊर्जा बनाता है और इसका स्वांगीकरण करता है। क्वेश्चन नंबर 105 है कि एक खिलाड़ी के यकृत में संचित ग्लाइकोजन की मात्रा कितनी होती है? तो एक खिलाड़ी के यकृत यानी कि लीवर में संचित ग्लाइकोजन की मात्रा कितनी होती है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सत्तर से सौ ग्राम, सत्तर से सौ ग्राम। यानी एक खिलाड़ी के यकृत यानी लीवर में संचित ग्लाइकोजन की मात्रा लगभग सत्तर से सौ ग्राम होती है। मनुष्य में सर्वाधिक ग्लाइकोजन कंकाल मांसपेशियों में लगभग पाँच सौ ग्राम संचित होता है। तो इसलिए अगर क्वेश्चन आएगा कि सबसे ज़्यादा ग्लाइकोजन जो है कहाँ पे संचित होता है, तो हमारे मसल्स में संचित होता है, याद रखिएगा। वहाँ पे यकृत और मसल्स दोनों ऑप्शन दिया रहेगा तो मसल्स आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छः है कि पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? अभी जस्ट जॉन्डिस है जो है, जॉन्डिस यानी पीलिया से यकृत यानी कि लीवर जो है प्रभावित होता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सात है, एंजाइम एमाइलेज कार्य करता है। तो एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन ये तीनों हमारे अग्नाशय से उत्पन्न होते हैं।
जो आपका एमाइलेज जो है कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलता है, यानी कार्बोहाइड्रेट को पाचन करने में सहायक होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट पर। और लाइपेज जो है वो पित्तरस के साथ मिलकर वसा का पाचन करता है, वसा को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में बदलता है। जो ट्रिप्सिन होता है गैस्ट्रिक जूस के साथ मिलकर प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है। क्वेश्चन नंबर 108 है कि पायसीकरण के पश्चात वसा का पाचन कि जिस एंजाइम के द्वारा किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम लाइपेज कहते हैं। ठीक है, वसा का पाचन इसमें कौन करता है? लाइपेज। रेनिन जो है वो हमारे आमाशय में दूध को पाचन करने में मदद करता है और ट्रिप्सिन जो है प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है। एमाइलेज जो है आपको कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलता है। जो भोजन की लिपिड्स या वसा के पाचन का प्रमुख श्रेय जो है लाइपेज एंजाइम का होता है, जो भोजन की लगभग 90 से पंचानवे परसेंट लिपिड्स को पचाने में सहायक होता है। शेष लिपिड्स बिना पचे मल के साथ बाहर निकल जाता है। इस पाचन में लाइपेज एंजाइम पित्त द्वारा एमल्सीकृत या पायसीकृत वसाओं को मोनो मोनोग्लिसराइड या वसी अम्लों में विखंडित कर देता है अथवा वसाओं का पाचन करता है। वसा को पाचन करता है इसलिए उसको इमल्सीफाइड या पायसीकृत कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, टायलिन पाया जाता है। दोस्तों ये लार ग्रंथि में पाया जाता है, लार में जो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। क्वेश्चन नंबर 110 है, वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक हैं। तो दोस्तों वृद्धि को प्रभावित अनुवांशिकता भी होता है, आहार कैसा लेते हैं, व्यायाम कितना करते हैं, सभी कारक होता है, तो उपरोक्त भी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, गोइटर यानी कि जो आपका घेंघा रोग होता है इनमें से किसकी कमी से हो जाता है? दोस्तों यह आयोडीन की कमी से हो जाता है। हमारे वृद्धि विकास के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है आयोडीन। घोंघा या गोइटर नामक रोग भोजन में आयोडीन की कमी से होता है, जिसमें थायराइड ग्रंथि बड़ी होकर फूल जाती है, जिसमें गर्दन भी फूलकर मोटी कॉलर जैसी दिखाई देती है। आयोडीन का स्रोत है दूध, समुद्री भोजन, आयोडीन युक्त नमक। नेक्स्ट है, घेंघा रोग किसकी कमी से हो जाता है? तो आपका आयोडीन की कमी से। क्वेश्चन नंबर 113 है कि उत्तम स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है, तो उत्तम स्वास्थ्य के लिए क्या आवश्यक है दोस्तों? उचित पोषण यानी सभी बैलेंस डाइट, संतुलित आहार लेना जरूरी है। नियमित अभ्यास, डेली रूटीन पर आपको एक्सरसाइज करना, उचित रहन सहन, ये सभी चीज़ें आपको एक उत्तम स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। क्वेश्चन नंबर 114 है कि मछली में पाया जाने वाला महत्वपूर्ण पोषक तत्व क्या है? तो इसमें ओमेगा थ्री पाया जाता है। मछली के अलावा बादाम, काजू, मूंगफली, सूरजमुखी, सोयाबीन आदि में भी ओमेगा थ्री पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 115 है, प्रत्येक व्यक्ति की संहति का लगभग निन्यानवे परसेंट भाग छह तत्वों कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और किससे बना होता है दोस्तों? नाइट्रोजन, आयोडीन, Carbon, oxygen, hydrogen and nitrogen, phosphorus, calcium से बना होता है, ठीक है। तो carbon, oxygen, hydrogen, nitrogen, phosphorus और कैल्शियम, ये हमारे शरीर की संहति का निन्यानवे परसेंट भाग इन तत्वों से बना होता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह है, निम्न में से कौन मानव शरीर के लिए आवश्यक सूक्ष्म तत्व है? तो यहाँ पे आपको सूक्ष्म तत्व की बात कर रहा है। जैसे कि मैं बताई थी आपको कि मिनरल्स को दो भागों में बांटा गया है, एक माइक्रो माइक्रो मिनरल्स यानी कि जो शरीर के लिए मुख्य आवश्यकता होती है, शरीर को ज़्यादा जरूरत होती है। दूसरा सूक्ष्म मिनरल्स यानी लघु मिनरल्स जो माइक्रो होता है, कम आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मुख्य खनिज लवण होता है माइक्रो माइक्रो होता है, उसमें calcium, phosphorus, potassium, sulphur, sodium, chlorine आपका होता है। तो यहाँ पे कौन कौन सा सूक्ष्म तत्व है? तो यहाँ पे मैग्नीशियम आपका तो नहीं होगा, मैग्नीशियम आपका माइक्रो है यानी कि मुख्य खनिज लवण है। और सोडियम भी आपका मुख्य खनिज लवण है, जिसमें से आपका माइक्रो माइक्रो मिनरल्स में आपका iron, cobalt, copper, zinc, iodine, chromium, molybdenum, manganese, selenium और फ्लोरीन आता है। तो यहाँ पे जो लोहा है और आयोडीन है ये सूक्ष्म तत्व हैं। लोहा और आयरन क्या है? सूक्ष्म तत्व है। तो बी और सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number B. Question number एक सौ सत्रह है, शरीर के लिए अनिवार्य अमीनो अम्ल कौन सा है? तो दोस्तों अनिवार्य अमीनो अम्ल की अगर बात करें तो हमारे शरीर को कुछ कुल मिलाकर के बाईस अमीनो अम्लों की ज़रूरत पड़ती है, इसमें से नौ जो है इसेंशियल यानी कि हमारे भोजन से प्राप्त होते हैं, और जो तेरह अमीनो एसिड्स होते हैं वो अनावश्यक होते हैं, नॉन एसेंशियल, जो शरीर स्वयं निर्माण करता है। तो जो इसेंशियल होते हैं नौ अमीनो अम्ल, उसमें से आपका होता है leucine, isoleucine, lysine, methionine, पेनिन, phenylalanine, threonine, valine, tryptophan और हिस्टिडीन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? लाइसिन। क्या हो जाएगा? लाइसिन।
दोस्तों जैसे कि प्रोटीन प्राप्ति के स्रोत की बात करें तो एनिमल प्रोटीन एंड वनस्पति प्रोटीन होता है, vegetable vegetable protein. Animal protein यानी क्लास ए प्रोटीन के अंतर्गत आठ आवश्यक प्रोटीन में से पांच होते हैं, जैसे कि मायोसिन, एल्ब्यूमिन, कैसिनोजिन, ग्लोब्यूलिन, वाइटेलिन। तो मायोसिन जो होता है वसा रहित मांस मछलियों से प्राप्त होता है। एल्ब्यूमिन जो होता है अंडे के सफ़ेद भाग से प्राप्त होता है और दूध के लैक्ट एल्ब्यूमिन प्राप्त होता है और रक्त प्लाज्मा के सीरम से सीरम एल्ब्यूमिन प्राप्त होता है। और कैसिनोजिन जो है दही और पनीर से प्राप्त होता है। ग्लोब्यूलिन जो है रक्त से में प्राप्त होता है। वाइटेलिन जो है अंडे की जर्दी यानी येलो वाले भाग से, पीले वाले भाग से मिलता है। तो अंडे के सफ़ेद भाग से एल्ब्यूमिन और पीले वाले भाग से वाइटेलिन मिलता है। एंड जो वनस्पति क्लास बी प्रोटीन होता है, वेजिटेबल प्रोटीन, उसके अंतर्गत ग्लूटेन, लेग्यूम एंड जेलेटिन होता है। लेग्यूम ग्लूटेन जो होता है इसमें गेहूं और अन्य अनाज पाए जाते हैं। लेग्यूमिन जो होता है फलियों वाले सब्जी और दालों में लेग्यूम पाया जाता है। और जेलेटिन जो है वनस्पति के उत्पादों में प्राप्त मांस, खमीर और पशुजन्य पदार्थ के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, एक सौ अठारह है कि इंसुलिन की हरकत को उत्तेजित करता है और इसकी कमी से मधुमेह यानी डायबिटीज हो सकता है। यह पनीर, सीरा और हरी फूलगोभी में पाया जाता है। दोस्तों इंसुलिन को कंट्रोल करता है या इंसुलिन के निर्माण में ज़्यादा सहायक होता है वो होता है क्रोमियम। ठीक है, तो मानव शरीर में क्रोमियम संतुलन इंसुलिन की क्रिया को उत्तेजित करता है। इसकी कमी से मधुमेह के कारण हो सकती है। यह पनीर, आलू, हरी फूलगोभी और ब्रोकली यानी सीरा, लहसुन आदि में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्नीस है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार सोडियम एक वन पॉइंट सेवन ग्राम मात्रा प्रतिदिन अर्थात नमक की मात्रा प्रतिदिन कितना से अधिक नहीं लेना चाहिए? तो दोस्तों पाँच ग्राम से अधिक नहीं लेना चाहिए नमक की मात्रा, यानी कि सोडियम की वन पॉइंट सेवन ग्राम मात्रा का मतलब होता है कि पाँच ग्राम नमक से अधिक नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एक सौ बीस है, एक मानव शरीर के वजन का कितना हिस्सा खनिज तत्वों का बना होता है? तो अभी जस्ट बताई हूँ कि जो आपका जो तत्व होते हैं उसमें आपका जैविक जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है और इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन जो होता है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा और नाभिकीय तत्व, ये छियानवे दशमलव दो परसेंट भाग बनता है, जबकि जो हमारा खनिज तत्व है उसको तीन दशमलव आठ परसेंट यानी कि चार परसेंट आप कह सकते हैं। तो चार परसेंट भाग आपका खनिज तत्वों का बना होता है। मानव शरीर में वजन का हिस्सा खनिजों का बना होता है चार परसेंट। ठीक है, तो एक सौ बीस का राइट आंसर हो जाएगा चार परसेंट।
तो हमारे खनिज लवण के बिना जो है यद्यपि इनका अल्प मात्रा में जरूरत होता है, परंतु इनके बिना शरीर की सुचारू क्रियाशीलता को बनाए रखना असंभव है। स्वस्थ दांतों, अस्थियों, मांसपेशियों इत्यादि के लिए खनिजों की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर 121 है, शरीर का 70% हिस्सा बना होता है। तो दोस्तों 70% हिस्सा हमारे हमारे शरीर का पानी से बना होता है। किससे बना होता है? हमारे शरीर का 70% भाग पानी से बना है। इसकी मात्रा दो तिहाई तक पाई जाती है। हालांकि एक नवजात बच्चे में शरीर में उसके भार का लगभग 75% भाग जल होता है। एक वयस्क पुरुष के शरीर में उसके भार का लगभग 60 से 70% और स्त्री के शरीर के उसके भार का 55 से 60% जल का बना होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कितने परसेंट जल होता है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा 70%। क्वेश्चन नंबर 123 है कि वयस्क मानव शरीर में पानी की मात्रा की रेंज कितना होता है? तो दोस्तों वयस्क मानव शरीर में पानी की मात्रा का रेंज जो है वह होता है, यहाँ पे ये ऑप्शन दिया है 50 से पचहत्तर पचहत्तर परसेंट आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 124 है कि निम्न में से कौन सा एक स्वस्थ आहार का एक आवश्यक घटक है? तो स्वस्थ आहार का आवश्यक घटक कौन सा है दोस्तों? इसमें पानी जो है स्वस्थ आहार का एक आवश्यक घटक है। जल, वाटर स्वच्छ आहार का एक आवश्यक घटक है। जल एक अकार्बनिक यौगिक है। जैविकी दृष्टिकोण से जल में कई प्रकार के विशिष्ट गुण पाए जाते हैं जो जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसके लिए स्वस्थ आहार की दृष्टि से आवश्यक घटक माना जाता है। धातव्य है कि मानव शरीर के लगभग साठ से सत्तर परसेंट भाग जल से ही बना होता है। क्वेश्चन नंबर 125 है कि पाचन ग्रंथि शरीर के किस तरफ होती है? तो अधिकतर बाईं तरफ होती है दोस्तों, लेकिन इसका कुछ आ, अलग से आंसर यहाँ पे आयोग ने नहीं दिया है, इसको मूल्यांकन से बाहर कर दिया था, तो अधिकतर बाईं तरफ होती है। क्वेश्चन नंबर 126 है, मानव शरीर की बनावट में प्रोटीन का अनुपात कितना होता है? दोस्तों मानव शरीर की बनावट में जो है 60 से पैंसठ परसेंट आपका कार्बोहाइड्रेट होता है, 55 से 60 परसेंट, और 10 से 15 परसेंट प्रोटीन का होता है, और 25 से 30 परसेंट या 20 से 30 परसेंट वसा का होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा 17 परसेंट। ठीक है, मानव शरीर की बनावट में प्रोटीन का अनुपात 17 परसेंट होता है। क्वेश्चन नंबर 127 है, प्रोटीन किसको मजबूत बनाता है? तो मसल्स को दोस्तों, पेशी ऊतक को याद रखिएगा। हमेशा शरीर निर्माण का कार्य करता है, तो किसको, इसको बॉडी बिल्डिंग फूड भी कहा जाता है। प्रोटीन पेशियों के निर्माण, उनके मरम्मत, रिपेयर के लिए आवश्यक है। प्रोटीन ही हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं, बालों, नाखूनों का निर्माण करता है तथा साथ ही यह हार्मोनों के संश्लेषण में भी भाग लेता है।
क्वेश्चन नंबर 128 है, अंडे में किस प्रकार की प्रोटीन पाया जाता है? तो अभी मैं जस्ट बताई हूँ कि अंडे में जो है आपके प्रोटीन किस प्रकार के पाया जाता है। तो अंडे में ग्लोब्यूलिन प्रोटीन पाया जाता है। ग्लोब्यूलिन नहीं दोस्तों, ग्लोब्यूलिन यहाँ पे राइट आंसर नहीं होगा। ग्लोब्यूलिन तो आपका पाया जाता है रक्त में, यहाँ पे कोई भी ऑप्शन राइट नहीं होगा। ठीक है, 128 में ग्लोब्यूलिन को राइट माना गया है, लेकिन ये इसमें से कोई भी ऑप्शन राइट नहीं होगा, क्योंकि जो है अंडे के सफ़ेद वाले भाग में एल्ब्यूमिन पाया जाता है, अंडे के पीले वाले भाग को जो अंडे की जर्दी होती है उसमें वाइटेलिन पाया जाता है। ग्लोबुलिन तो आपका वो रक्त में पाया जाता है। कैसिनोजिन जो है दही और पनीर से प्राप्त होता है। मायोसिन जो है वसा रहित मांस मछलियों में प्राप्त होता है, इसलिए यहाँ पे राइट आंसर नहीं होगा कुछ भी। क्वेश्चन नंबर 129 है, एक औसत कार्यशील महिला के लिए प्रतिदिन कितना प्रोटीन लेना चाहिए? तो एक औसत कार्यशील महिला उसको 46 ग्राम प्रोटीन लेना चाहिए। ठीक है, प्रतिदिन 46 ग्राम प्रोटीन आवश्यकता होती है। प्रोटीन जो है सारी जीवित कोशिकाओं और बुनियादी ढांचा है कोशिकाओं का। इसकी रचना अमीनो एसिड से होती है। इन एसिड्स में कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन से बना होता है। नाइट्रोजन की उपस्थिति के कारण ही प्रोटीन को कार्बोहाइड्रेट वसा से अलग पदार्थ बनाती है। क्वेश्चन नंबर 130 है, शरीर के वजन के हिसाब से प्रति किलोग्राम अनुमानित अधिकतम कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कितनी होती है? तो प्रति केजी के हिसाब से दोस्तों 15 ग्राम होता है। मानव शरीर के वजन के हिसाब से प्रति किलोग्राम अनुमानित अधिकतम कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कितनी होती है? तो प्रति किलोग्राम 15 ग्राम होना चाहिए अधिकतम। क्वेश्चन नंबर 131 है, इम्यून सिस्टम कार्यप्रणाली को विकसित करने के लिए तथा मसल्स ब्रेकडाउन को रोकने के लिए खिलाड़ी कौन सा फूड सप्लीमेंट लेते हैं? तो मसल्स ब्रेकडाउन की बात कर दिया दोस्तों, तो प्रोटीन यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पे ग्लूटामाइन आपका राइट आंसर हो जाएगा। ग्लूटामाइन, ग्लूटामे, ग्लूटामाइन जो है एक अल्फा अमीनो अम्ल है, यानी प्रोटीन है। शरीर में यह प्रोटीन निर्माण के लिए आवश्यक होता है। यह इम्यून सिस्टम कार्यप्रणाली को विकसित करने तथा मसल्स ब्रेकडाउन को रोकने के हेतु खिलाड़ियों द्वारा फूड सप्लीमेंट के रूप में लिया जाता है। याद रखिएगा ग्लूटामाइन। क्वेश्चन नंबर 132 है कि प्रोटीन का पाचन होता है। दोस्तों प्रोटीन का पाचन कहाँ पे होता है? तो उदर व छोटी आंत में, यानी कि हमारे उदर यानी पेट आमाशय में पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज, तो पेप्सिन आमाशय में प्रोटीन पेप्सिन के द्वारा होता है और छोटी आंत में भी होता है। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? उदर व छोटी आंत में।
क्वेश्चन नंबर 133 है, इनमें से कौन दूध का प्रोटीन जाति तत्व है दोस्तों? तो कैसीन जो है वो दूध का प्रोटीन जाति तत्व है जो आमाशय में रेनिन एंजाइम स्थापित होता है, वो दूध को कैसीन में बदल देता है। ठीक है, तो दूध कैसीन जो है एक फास्फोप्रोटीन्स है जो दूध में पाया जाता है। फास्फोप्रोटीन्स फास्फेट समूह में संयुक्त प्रोटीन्स होते हैं। दूध का धवल रंग कैसीन की उपस्थिति के कारण ही होता है। दूध में एल्ब्यूमिन नामक एक अन्य प्रोटीन पाया जाता है। ध्यातव्य है कि दूध पूर्ण आहार यानी कंप्लीट डाइट है जिसमें प्रोटीन की मात्रा लगभग 3.3% पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 134 है कि प्रोटीन अमीनो अंतिम रूप से किससे टूटता है? तो आप सबको पता है प्रोटीन अंतिम रूप से अमीनो अम्ल में टूटता है, कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में टूटता है एंड जो फैट एंड वसा होता है वो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में टूटता है। क्वेश्चन नंबर 135 है कि इनमें से क्या प्रोटीन का स्रोत नहीं है? दोस्तों अंडे हैं, मांस है, दूध है, बट तेल नहीं है, तेल वसा का स्रोत है। ठीक है, एंड क्वेश्चन नंबर 136 है, शरीर के टूटे फूटे मांसपेशियों को ठीक करने के लिए इनमें से क्या आवश्यक है दोस्तों? तो शरीर का मरम्मत करता है प्रोटीन, तो यहाँ पे प्रोटीन आवश्यक होता है। क्वेश्चन नंबर 137 है, छोटे बच्चों के आहार में अधिकतम मात्रा किसकी होती है? दोस्तों छोटे बच्चों में शरीर निर्माण की प्रक्रिया सबसे ज़्यादा होती है तो प्रोटीन की मात्रा सबसे ज़्यादा आवश्यक होती है। क्वेश्चन नंबर 138 है, शरीर निर्माण भोज्य पदार्थों में अधिक पाया जाता है तो निर्माण का कार्य कौन करता है? प्रोटीन। ऊर्जा प्रदान करने का कार्बोहाइड्रेट, वसा। रक्षा करने का विटामिन और खनिज लवण। क्वेश्चन नंबर 139 है, मानव शरीर का निर्माण खंड है तो प्रोटीन है। क्वेश्चन नंबर 140 है कि भोजन का वह तत्व जिससे शरीर एकत्रित यानी जमा करने में सक्षम नहीं होता है दोस्तों, तो विटामिन जो होता है उसको जो है शरीर जमा करने में सक्षम नहीं होता है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। विटामिन की सूक्ष्म मात्रा शरीर के जंतु मात्रा जंतु शरीर के सामान्य उपापचय के लिए आवश्यक होता है। जो भी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा हम खाते हैं उसके अच्छा मेटाबॉलिज्म पाचन के लिए आवश्यक होता है और शरीर की रक्षा करता है रोगों से। इनकी कमी से उत्पन्न रोगों को अपूर्णता रोग, जो विटामिन की कमी से जो रोग होता है उसको हम अपूर्णता रोग यानी कि डिफिशियंसी डिजीज कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। विटामिन प्रतिदिन भोजन से ग्रहण करना आवश्यक होता है क्योंकि शरीर इन्हें संचित यानी जमा करने में सक्षम नहीं होता, इसलिए वसा में घुलनशील विटामिनों का कुछ समय के लिए शरीर मुक्त संचय यकृत में होता है कुछ समय के लिए, और लेकिन जो जल में घुलनशील होता है वो तुरंत ही आपका ऑब्जर्व होता है, जो काम करता है उसके बाद वापस बाहर निकल जाता है।
क्वेश्चन नंबर इकतालीस है आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, शरीर में मुख्यतः वसा जमा होता है। तो जो वसा होता है हमारे शरीर में ट्राइग्लिसराइड, फ्री फैटी एसिड और एडिपोज टिश्यू की तरह जमा होता है। ठीक है, शरीर में वसा का संचय ट्राइग्लिसराइड, फ्री फैटी एसिड और एडिपोज टिश्यू के रूप में होता है। ट्राइग्लिसराइड व फैटी फ्री फैटी एसिड सरल वसाएं या लिपिड्स होते हैं। मनुष्य के भोजन की लगभग पंचानवे परसेंट लिपिड्स यही होती हैं। वसीय ऊतक अर्थात एडिपोज एडिपोज टिश्यू शरीर में कहीं भी अंतराली ऊतक के रूपांतर से बन सकता है। अंतरांगों के चारों ओर त्वचा और उपकलाओं यानी कि एपिथेलियल टिश्यू के नीचे, पेशियों के बीच बीच में, पेशियों में, रुधिर वाहिनियों एवं तंत्रिकाओं के चारों ओर श्वास नाल व आहार नाल की अधः श्लेष्मिका आदि भागों में अंतराली ऊतक होता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में पाचन तंत्र एवं पोषण से रिलेटेड क्वेश्चंस। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो आपका उत्सर्जन तंत्र एंड तंत्रिका तंत्र एंड ग्लैंड से होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।